कर स्वागत आपका सागर कोचिंग सेंटर भगानपूर में मैं हूं सर्वन कुमार सागर आज के इस वीडियो में हम आपके लेकर का है साइन्स के इंपोर्टेंट कोस्टन्स तो चलिए आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं पहला प्रशन है वाई मंडली ये दाव का मापन किया जाता है ओप्सन में वोल्ट मीटर से बैरो मीटर से गेलविनो मीटर से या थर्मा मीटर से तो इसका सही उत्तर अगर आप जानते हैं तो आप भी कमेंट करके जरूर लिखेगा इसका सही उत्तर है ओप्सन भी बैरो या होती है इसको उदासी नी करन कहते हैं तुस्ट यह तीसरा वला उप्शन सही हो जायेगा तैसरा पुरॉष को आंदोलन सम्मंदीत है जल संरक्षन से मिर्दा संदक्षन से से वन संदक्षन से तो चिप को आंदोलन संद यह हो जाएगा वन संदक्षन से सी ओप्षन सही है अगला है स्वेथ परकास किरन का अपने अभी अभी रोंगों में विभक्त हो जाने की घटना को कहते हैं परकास का इसको वर्न विछेपन के नाम से हम लोग जानते हैं दंत विशेशक द्वारा दांतों का बड़ा पर्तिविम देखने के लिए पर्यूक्त किया जाता है तो हमेशा किसका प्रयोग करेगा अवतल दरपन का प्रयोग करेगा अगला प्रस्न देखते हैं डॉक्टरी थर्मामीटर का तापिय परास है क्या होता है 35 डिग्री से बियालिश डिग्री सेल्सेश के बीच होता है स्वश्द मानव नेत्र के लिए अस्पष्ट द्रिष्टी की निूनतम दुरी वे अधिकतम दुरी होती है तो नूनतम दुरी कितना होता है। अगला परशन देखते हैं कवस्टा नमर आठ पर चलिए परशन सेरल शुक्समदर्सई में बना परतिविम्यों होता हैं। निम्न में चुंबक्य पदार्थ नहीं है कौन सा पूच रह llam हो जाएगा जस्ता ये चुंबक्य पदार्थ नहीं है विदोध धराके चुंबक्य प्रभाव की खोज इने की थी औश्ट्रेट ने ये उप्सेंडी सया हो जाएगा शुरी अपनी विकिरन उड़ जा कहां से प्राप्त करता है तो शुरी में कौन सा संलियन होता है ना भी किया संलियन होता है तो आप्शन D सही होगा अगला प्रसन देखिए एक सवाल है कोई कार 40 किलो मेटर प्रती घंटा की 4-15 मिनट चलती है इसके 50-60 किलो मेटर प्रती घंटा की 4-15 मिनट चलती है तो तैखी गई दूरी गयात करना दूरी बराबर सुत्रों क्या होता है चाल गुना समय है ठीक है तो यह आप देखे 40 है 40 और समय हो गया 15, चुकि इधर घंटाम में है, तो इधर भी हमें घंटाम बनलना होगा, तो 15 बटर साइट करेंगे, तो यह हो गया 15 मिनट को घंटाम इस तरह से लिखेंगे, 60 से भाग दे करके, यहाँ 0-0 कट जाएगा, दू-दू-दू-दू-दू-दू-दू-दू-दू आगर कर दो करना ही है, तो इस तरह से कर सकते हैं, एना 15 मिनट है, तो 15 इसको घंटाम बनलने के旁वे 60 से भाग देंगे, 60-60 कर जाएगा, पंदू-दू-दू तो टोटल दूरी पूछ रहा है तो 15-10 कितना हो गया, 25 किलोमेटर किस option में, option number B में है, तो इसका option number B सही है, अगला प्रस्ण देखिए, निम निखित में कौन सा 1 उत्पाद नहीं है, यानि कौन सा इस चीज़ में, जो 1 से प्राप्त नहीं होता है, तो केरोसिन जो 1 से प्रा चायक सेल को फिर से क्या कर सकते हैं, आविशित कर सकते हैं, पेरामिस्यम का प्रचलन अंग, या प्रजनन होना चाहिए था, ठीक है, पेरामिस्यम का प्रजनन अंग है, कौन सा होगा, सीलिया, कोशी की एक क्रियाओं का नियंतरन करने वाला अंगक है, इसको क्या बोलते है केंद्रक बोलते हैं जो कोशी किये क्रियाओं का नियंतरन करता है केचवे का स्वसन अंग है केचवा किसे सांस लेता है तो अचा से सांस लेता है यूरिया उर्वरक है क्या हो जाएगा नाइट्रोजनी उर्वरक है ब्रायो फाइलम में किस भाग के द्वारा जनन किरिया होती है तो इसमें क्या होता है पत्ती के द्वारा ही होता है निमोनिया का रोग कारक सुक्स्मजीब है निमोनिया रोग किस के कारण फेलता है जीवानू के कारण फेलता है रोग का टिका लगाया जाता है टाइफ हाइड में रोहू और कतला क्या है मचली का एक प्रजातिय ना ती हो जाएगा option C मचली की जातिय दूद में उपस्थित परमुख तत्व है दूद में क्या उपस्थित रहता है केल्सियम मुखिरोप से उपस्थित रहता है अगला प्रस्ण है साहिवाल किसकी नसल है तो साहिवाल क्या होता है गाय होता है तो यह हो जाएगा option A में गाय है अगला देखते हैं धुर्विया भालू को अत्यदिक ठंडी जलवाई में रहने के लिए कौन सी विस्षिस्ताएं अनुकुलित करती है तो क्या कारण है कि उर लावल option सही है स्वेत बाल होता है उसके बाद तोचाक नीचे वसाओता है तिव्र सुझने की छमता होती है इस कारण से वो रह लेता है अगला प्रस्ण जाइलम उत्तक का कारी क्या है बते जायलम का कारी क्या है जल का परिभन करना अगला है एक व्यस्क स्वस्त मनुष की हिर्दय अस्पंदन की दर होती है ये कितना होता है सतर से असी प्रती मिनट गेलवेनी करन है लोहे पर जस्ते की परत्चड़ाना जंग लगने पर लोहा प्रवर्थित होता है आईरन ओक्साइड में एल पी जी मपाई जानवाली मुख्य गेंस क्या है तो इसका नाम है ब्यूटेन अगला प्रस्न देखते हैं मार्स गेंस कहते हैं मार्स गेंस किसको बोलते हैं मिथेन गेंस को मार्स गेंस बोलते हैं केल्सियम की सन्योजक्ता है केल्सियम की सन्योजक्ता क्या है पलस टू भोतिक परिवर्तन का उधारन नहीं है क्या पूछरा नहीं है जंग लगना क्या है रशानिक परिवर्तन है तो यह भोतिक परिवर्तन नहीं होगा तो आप्शन डी सही है के फुलेरीन में मूलता कारवन पर मावनहों की संख्या कितनी होती चाहरी है ॔र आज का अंधीनत प्रस्न बैंकिंग सोड़ा की प्रकृरती है जहा रही है तो आज के वीडियो में इतना ही आज आपने साइन्सका प्यपर देखा अगले दिन हम लोग सोशल साइन्सका करें अपने दोस्तों को पास सेर करें धन्यवाद